महाराश्ट्र में मुंबई और धूले में दो सर्जनिक रेलियों को संबोधन करते हुए कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने प्रधान्वन स्वी नरेंद्र मोधी की आलोचना करते हुए कहा कि कोई भी मौका हो पांच मिनट के लिए भी नरेंद्र मोधी जी विपक प्रेस कांफरांस करता हूं ये सब प्रेस वाले में तरह आते हैं सवाल पूछते हैं आपने कभी देश के चोकीदार को प्रेस के सामने देखा है इनको 15 मिनिट दे दो 15 मिनिट दे दो उनको सामने बैठा दो दूद का दूद पानी का पानी कर देंगे मैं बता रहा हूँ और मैं नरेंद मोतीजी को चैलेंज देता हूँ बरस्टचार के मामले पे आप आके मेरे साथ बात करो इनको सामने खड़े कर दो मिनिट से डिबेट कर दो दो मिनिट मेरे सामने डिबेट कर दो हिंदुस्तान से ना भागना भागना पड़ जाए मैं देखूंगा कॉंग्रेस का कोई भी कार्य करता कॉंग्रस का कोई भी नेता सरकार के बारे में सरकार पर कोई भी अरोप नहीं लगाएगा क्यों बोला मैंने क्योंकि लड़ाई चल रही थी और मैंने कहा अपने लोगों से कहा देश की जनता से कहा हिंदुस्तान को एक साथ खड़ा होना है बंगिन्ने बंध होंगे फिर से हम राजनेती शुरू कर देंगे मगर जब तक हमारे लोग शहीद हो रहे हैं तब तक कॉंग्रेस पार्टी कोई राजनेतिक आक्रमन नहीं करेगी सही बोला गल्द बोला सही बोला अब प्रधान मंत्री पुल्वामा में बं फटता है मीडिया को कहते हैं हिंदुस्तान एक साथ खड़ा है और फिर कॉंग्रेस पार्टी विपक्ष पर आक्रमन करते हैं उसी समय इंडिया गेट शहीदों का मॉनिमेंट खुलता है प्रधान मंत्री सीधा कॉंग्रेस पार्टी विपक्ष्चे उपर आक्रमन करते हैं मतलब पांच मिनट भी हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री पांच मिनट भी अपने पबलिक रिलेशन्स को अपने पियार को छोड़ नहीं सकते हैं यह हमने अरुमने परके